सारण जिला के मकेर थाना क्षेत्र में गत 29 दिसंबर को फुलवरिया नहर पर दो युवकों को गोली मारकर लूट की घटना तथा भेल्दी थाना के समसपुरा निवासी किशोर कुमार उर्फ विधायक के हत्याकांड का उद्भेदन गठित टीम द्वारा किया गया। उद्भेदन में पुलिस ने छह अपराधियों को दो देशी पिस्टल, सत्रह जिंदा कारतूस, तीन लूटी गई बाइक, एक चाकू, नौ मोबाइल फोन बरामद किया गया। उद्भेदन को लेकर SP गौरव मंगला द्वारा प्रेस विज्ञप्ति जारी कर बताया गया है कि मकेर थाना क्षेत्र के चैनपुर मठिया नहर के समीप अपराधियों द्वारा डकैती लूट की योजना बनाने की गुप्त सूचना पर मकेर थानाध्यक्ष लक्ष्मी कुमारी पुलिस बल के साथ छापेमारी कर आर्म्स, जिंदा कारतूस, चोरी के बाइक के साथ छह अपराधियों को गिरफ्तार किया गया। गिरफ्तार अपराधियों में अमनौर थाना के मदरौली निवासी राजेश सिंह का 20 वर्षीय पुत्र रोहित कुमार, भेल्दी थाना के भेल्दी निवासी नरेश सिंह का 20 वर्षीय पुत्र गोलू उर्फ आदर्श कुमार, अमनौर थाना के धोरलाही कैथल निवासी विजय माझी का 19 वर्षीय पुत्र छोटू कुमार, भेल्दी थाना क्षेत्र के खरीदहा निवासी विनोद पांडेय का पुत्र राहुल पांडेय, मकेर थाना क्षेत्र के दादनपुर निवासी रामू राय का पुत्र कंचन कुमार तथा परसा थाना क्षेत्र के कुआरी वीर निवासी जयप्रकाश राय का पुत्र मुकेश राय शामिल है। गिरफ्तार अपराधी रोहित कुमार के पास से एक लोडेड पिस्टल, पांच जिंदा कारतूस, गोलू कुमार के पास से दो मोबाइल फोन, एक चाकू, छोटू कुमार के पास से एक जिंदा कारतूस, राहुल पांडेय के पास से एक लोडेड देशी पिस्टल, पांच जिंदा कारतूस, कंचन कुमार के पास से काला रंग का पैशन प्रो बाइक तथा दो जिंदा कारतूस, मुकेश कुमार के पास से चोरी का एक बाइक, दो जिंदा कारतूस बरामद किया गया। थानाध्यक्ष लक्ष्मी कुमारी द्वारा अपराधियों से गहन पूछताछ के दौरान रोहित कुमार ने गत 29 दिसंबर को फुलवरिया नहर पर दो युवकों को गोली मार अपाची तथा मोबाइल लूट के घटना को अंजाम देने की बातें स्वीकार किया। रोहित की निशानदेही पर पुलिस ने लूट के अपाची बाइक तथा एक मोबाइल को बरामद किया। वहीं भेल्दी हत्याकांड के मामले में गिरफ्तार अपराधियों ने शंभू सिंह का पुत्र मनीष कुमार से जमीनी विवाद में सुपारी लेकर किशोर कुमार उर्फ विधायक की हत्या करने की स्वीकार किया है। SP ने बताया कि मढ़ौरा डीएसपी के नेतृत्व में घटना की उद्भेदन को लेकर मकेर, परसा तथा भेल्दी थानाध्यक्ष समेत पुलिसकर्मी का टीम गठित किया गया था। टीम द्वारा दोनों घटना का सफलतापूर्वक उद्भेदन किया। पुलिस अन्य बिंदुओं पर जांच कर कानूनी कार्रवाई में जुटी है। D11TV के लिए chhapra से दीपक कुमार की रिपोर्ट।